Hey guys, welcome to my magic channel magic box. तो गाइज आज के इस magic video में मैं आपको काफी कमाल की magic tricks सिखाने जा रहा हूं आप लोगों की डिमांड पे, क्योंकि गाइज काफी समय से कमेंट्स आ रहे थे कि विजय भाई हैंकी के अंदर safety pin को घुसाने के बाद उसे magic से निकाल के दिखाइए। तो चलिए गाइज आज के इस magic video में ये magic मैं आपको पहले करके दिखाऊंगा और इसी वीडियो में ये magic मैं आपको सिखा भी दूंगा, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलिए सबसे पहले magic को देख लेते हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि इस magic को करने के लिए मेरे पास एक सिंपल सी safety pin और इसके अलावा है मेरे पास एक सिंपल सा हैंकी, ठीक है। इन दोनों में गाइस किसी भी टाइप की कोई ट्रिक नहीं है और मैं ये आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं और आपको वीडियो के एंड में पता चल भी जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस magic को मैं आपको करके दिखाता हूं और इसी के वीडियो के एंड में आपको ये magic मैं सिखा भी दूंगा, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। और गाइस एक बात और बोलना चाहूंगा, इस magic को करना काफी ज्यादा आसान है, एक छोटा बच्चा भी बड़े आसानी से इस magic को सीख के अपने दोस्तों को दिखा के उन्हें इंप्रेस कर सकता है। बस शर्त इतनी सी है कि इस वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा बिना स्किप किए। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपल सी ये पिन है, safety pin, और इसके अलावा ये हैंकी है, ठीक है। तो गाइस मैं इस हैंकी को पूरा खोल लेता हूं पहले। तो मैंने हैंकी को यहाँ पे पूरा खोल लिया है, ठीक है। तो अब अगर इस safety pin को मैं इस कपड़े में या हैंकी में कुछ इस तरीके से लगा के लॉक कर दूं तो क्या ये safety pin बिना लॉक खोले निकल सकता है? बिल्कुल नहीं गाइस, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इसे खींच के निकालने की कोशिश करूं तो क्या होगा, या तो ये हैंकी फट जाएगा या लॉक खुल जाएगा। तो गाइस लॉक तो कैसे भी खुल नहीं सकता, ये जरूर हैंकी फट जाएगा, ठीक है, या हमारा हैंकी थोड़ा बहुत डैमेज हो जाएगा, यानी ये safety pin यहाँ से नहीं निकलेगी बड़े आसानी से। खींच के अगर निकालें तो शायद हैंकी ढंग से फट जाएगा और ये safety pin बाहर आ सकती है। लेकिन गाइस आज के इस magic video में मैं safety pin को आराम से निकाल दूंगा अपने magic से बिना इसका लॉक खोले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूं गाइस, इस safety pin के ऊपर थोड़ा सा करता हूं यहाँ पे magic, और देख सकते हो यहाँ पे जो safety pin है इस रूमाल के अंदर से ही मैंने लगा के निकाल के लॉक कर रखी है। देख सकते हो लॉक अच्छी तरह से लगा हुआ है यहाँ पे। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कर दिया मैंने थोड़ा सा magic, और अब इसको एक, एक बार ऐसे फोल्ड करता हूँ, दो एक बार और फोल्ड करता हूँ, देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा magic और करूँगा और अब आप देख सकते हो कि इसकी टेल यहाँ पे है, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ से ऐसे पकड़ता हूँ और इसको सिंपली खींच लेता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो लॉक ऐसे लगा हुआ है और safety pin हमारी बाहर आ चुकी है। तो गाइस क्या लगता है कि रूमाल फटा है? गाइस बिल्कुल नहीं। आप देख सकते हो यहाँ पे दो छोटे छोटे होल हैं, ठीक है। ये होल वो हैं जिसके अंदर से हमने अभी safety pin को डाला था। इसके अलावा और कोई डैमेज हमारे हैंकी को नहीं हुआ है। तो गाइस बड़ी आसानी से इस safety pin का magic आप कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये magic, प्लीज नीचे कमेंट्स में लिख के मुझे जरूर बताएं। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर करें मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो गाइस इस magic को सिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऐसे ही magic के वीडियोस देख के magic सीखना पसंद है तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ पे डेली सुबह साढ़े आठ बजे एक magic की वीडियो अपलोड करके आपको magic सिखाते रहता हूँ। तो गाइस इस magic के पीछे का सीक्रेट है काफी सिंपल। इस magic को करने के लिए आपको चाहिए एक सिंपल सा हैंकी, कोई ट्रिक नहीं है हैंकी के साथ में, और एक चाहिए आपको सिंपल सी safety pin. इस safety pin में भी किसी भी टाइप की कोई ट्रिक वगैरह नहीं करी थी मैंने, ठीक है। सब कुछ काफ़ी सिंपल है और मैं कुछ इस तरीके से आपको ये हैंकी खोल के दिखाता हूँ। यहाँ तक कोई भी ट्रिक नहीं है, पूरी वीडियो में ही कोई ट्रिक नहीं है गाइस, ये बड़े आसानी से कोई भी निकाल सकता है, बस आपको सीक्रेट इसका जानना पड़ेगा, ठीक है। तो रूमाल के अंदर आप सिंपली इसको पहले डाल दीजिए, ठीक है, कुछ इस तरीके से। ऐसे डालने के बाद इसे लॉक कर दीजिए अच्छी तरीके से, ठीक है। ये लॉक हो गई, हमने रूमाल के अंदर से डाल के इसे लॉक कर दिया यहाँ पे। तो अब ये निकलती कैसे है, ठीक है। magic वैजिक कुछ भी नहीं होता गाइस, फिर मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है, मेरे हर एक वीडियो में बोलता हूँ magic कुछ भी नहीं होता, हर magic के पीछे ट्रिक होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रिक क्या थी, निकलती है कैसे है, हम इस पर जब फोल्ड करते हैं वन, ठीक है, एक फोल्ड और दूसरा फोल्ड, तो magic करने का नाटक करते हैं, magic कुछ होता नहीं। तो निकालते कैसे हैं, तो ऐसे फोल्ड करने के बाद जब आप इसे ऐसे खींचते हो, ठीक है, धीरे से, तो गाइस ये आसानी से निकल जाती है और हमारे रूमाल में किसी भी टाइप का कोई होल वगैरह नहीं होता, हमारा रूमाल नहीं फटता है, ठीक है। यही सीक्रेट है, जब इसे दो बार फोल्ड करके हम निकालते हैं तो ये आसानी से निकल सकती है, कोई इसमें magic नहीं, कोई भी बड़े आसानी से इसे निकाल सकता है। I hope guys ये magic आपको समझ में आ गया होगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर जरूर करें मुझे सपोर्ट करने के लिए।